सो, एक और खुशखबरी आपके लिए, एक और गवर्नमेंट जॉब NICL यानी National Insurance Company Limited, जो government of India undertaking company है, जहां पे 247 पोस्ट आई है। Administrative Officers Scale 1 की पोस्ट है, जिसमें कुछ जनरलिस्ट की पोस्ट है, जिसमें कुछ स्पेशलिस्ट की पोस्ट है और रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन शुरू हो रहा है सेकेंड जनवरी से और अंतिम डेट आपको ऑनलाइन आवेदन करने की जो है वो है 22 जनवरी 2024 तक आप आवेदन कर पाओगे। ठीक है, तो जिस दिन भी रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा उस दिन मैं अपने Telegram चैनल पे आपको अप्लाई करने की लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। और अभी के लिए एग्ज़ाम डेट्स की कोई भी डेट आपको इंटीमेट नहीं की गई है, बोल दिया गया है टू बी नोटिफाइड लेटर। तो जब भी एग्ज़ाम डेट अवेल हो जाएगी तो मैं आपको मेरे Instagram पेज पे अवेलेबल कर दूंगा और अपने YouTube चैनल पे भी इन्फॉर्म कर दूंगा। तो इसीलिए आपको हमारे Instagram पेज, Telegram चैनल और YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। अब बात करते हैं वैकेंसीज के बारे में। तो वैकेंसीज का बाइफर्गेशन आपको डिस्प्ले पे दिख रहा होगा। सबसे पहले स्पेशलिस्ट के बारे में देख लेते हैं। तो एमबीबीएस डॉक्टर्स लिए जा रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है 28। लीगल ऑफिसर लिए जा रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है 20। फाइनेंस ऑफिसर लिए जा रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है 30। एक्चुरियल ऑफिसर लिए जा रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है 2। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ऑफिसर यानी IT ऑफिसर लिए जा रहे हैं, टोटल नंबर पोस्ट है 20। ऑटोमोबाइल इंजीनियर्स लिए जा रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है 20। और हिंदी यानी राजभाषा ऑफिसर लिए जा रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है 22। तो ये जो सारी पोस्ट है वो है स्पेशलिस्ट की। अब बात करते हैं जनरलिस्ट की। तो जनरलिस्ट में आपको टोटल नंबर ऑफ पोस्ट देखने को मिल रहा है 130। उसका फर्दर बाइफर्गेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जैसे कि अनरिजर्व के लिए 68 है, ओबीसी के लिए 24 है, एससी के लिए 18 है, एसटी के लिए सेवन प्लस टू नाइन है और ईडब्ल्यूएस के लिए 13 है। और पीडब्ल्यूबीडी यानी पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी जिसको बोलते हैं दिव्यांगजन, उनके लिए भी पोस्ट रिजर्व रखी गई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं तो नेशनलिटी में तो आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है वो वो नेशनलिटी होनी चाहिए। सर्विस कंडीशन, प्रोबेशन भी रहेगा, गारंटीड बॉन्ड भी रहेगा। एक ईयर का ग्रॉस सैलरी आपको, अगर आप गारंटीड बॉन्ड आपको 4 साल का है यहाँ पे जैसे कि मेंशनड है, मिनिमम पीरियड ऑफ 4 इयर्स। अगर आप उसको तोड़ते हो तो आपको 1 ईयर का ग्रॉस सैलरी और जो भी ट्रेनिंग कॉस्ट दिया रहेगा, हुआ रहेगा, वो आपको देना रहेगा। इमोल्यूमेंट्स एंड बेनिफिट्स यानी आपकी सैलरी, पैसा कितना मिलेगा, तो यहाँ पे आपको बेसिक पे, स्टार्टिंग बेसिक पे रहेगा 50,925 और उसमें अलाउंसेस, इमोल्यूमेंट्स जो भी मिला के आपका टोटल ग्रॉस मंथली सैलरी बनेगा 85,000 पर मंथ। इसके अलावा भी आपके बेनिफिट्स रहेंगे जैसे कि pension under the new pension scheme NPS, फिर ग्रेजुएटी, फिर एलटीएस, फिर मेडिकल बेनिफिट्स, फिर group personal accidental insurance etcetera, जो भी बेनिफिट्स होंगे, लीज अकोमोडेशन वगैरह वगैरह, वो आपको मिलेंगे। ठीक है, तो मोटा मोटा आप अभी के लिए ये सोच सकते हो कि ये जॉब से आपको 85,000 प्रति महीना की सैलरी से आपकी जॉब लग जाएगी।
अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, और सबसे पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आ जाता है एजुकेशनल qualification. किस डेट के अनुसार है तो एक बारह दो हज़ार तेईस के अनुसार है। डॉक्टर्स के लिए यहाँ पे मेंशन है M B B S, M D, M S, P G, medical degree from a recognise university और उसके इक्विवेलेंट जो भी लिखा गया है वो। लीगल के लिए लीगल वाले मांगे गए हैं पोस्ट ग्रेजुएट और ग्रेजुएट इन लॉ। फाइनेंस के लिए चार्टर्ड अकाउंटेंट, कॉस्ट अकाउंटेंट या फिर बी कॉम एम कॉम भी लिखा है तो वो लोग भी आवेदन कर सकते हैं। देखो यहाँ पे मिनिमम परसेंटेज क्राइटेरिया है तो उसको भूल मत जाना। जैसे कि लीगल में भी मिनिमम सिक्सटी परसेंटेज है, फाइनेंस में भी मिनिमम सिक्सटी परसेंटेज है, एक्चुरियल में भी मिनिमम सिक्सटी परसेंटेज है, bachelors masters degree in statistics, mathematics, actuarial science and any other equivalent discipline. Information technology यानी आईटी के लिए BE, BTech, ME, MTech, computer science, information technology में मतलब किया हुआ होना चाहिए या फिर एमसीए किया है तो भी आप आवेदन कर सकते हो। मिनिमम सिक्सटी परसेंटेज मार्क्स है तो आपके मिनिमम सिक्सटी परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए और at least fifty five percent for S C S T candidates के लिए। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए BE, BTech, ME, MTech in automobile engineering, जाहिर है स्पेशलिस्ट है तो आपका स्पेशलिस्ट ग्रेजुएशन ही मांगा रहेगा सिक्सटी परसेंटेज मार्क्स के साथ। जर्नलिस्ट के लिए कोई भी आवेदन कर सकता है, कोई भी ग्रेजुएट होना चाहिए, कोई भी स्ट्रीम से होगा तो भी चलेगा, बस मिनिमम मार्क्स होने चाहिए सिक्सटी परसेंटेज। और अगर आप S C S T candidate हो तो फिफ्टी फाइव परसेंटेज वाले भी आवेदन कर सकते हैं। और हिंदी जो ऑफिसर है राजभाषा, उनके लिए भी डिग्रियां लिखी गई है, पर्टिकुलर उसी डिग्री वाले हिंदी में आवेदन कर सकते हैं with minimum percentage qualification marks जो भी लिखे गए हैं। आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हो वीडियो पॉज करके, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी के बारे में तो पता चल गया। अब यहाँ पे कहीं पे भी ऐसा नहीं मेंशन किया गया है जर्नलिस्ट के लिए कि अगर आप फाइनल ईयर में हो, सेमेस्टर में हो तो आवेदन कर सकते हो। तो आप समझ जाओ कि फाइनल ईयर वाले, सेमेस्टर वाले, एग्जाम दिए वाले आवेदन नहीं कर सकते हैं। केवल वो लोग आवेदन कर पाएंगे जो एक बारह दो हजार तेईस के अनुसार ग्रेजुएट कहलाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और हमारा आगे आ जाता है एज का क्राइटेरिया। एज का क्राइटेरिया भी एक बारह दो हज़ार तेईस के अनुसार ही काउंट किया जाएगा। मिनिमम एज 21 साल होनी चाहिए, मैक्सिमम एज 30 इयर्स होनी चाहिए। अगर आपको डेट ऑफ बर्थ के अनुसार बता दूं तो सेकेंड दिसंबर 1993 पे बॉर्न हुआ होगा तो चलेगा, इस डेट पे बॉर्न हुआ है तो चलेगा, या फिर इसके बाद बॉर्न हुआ होना चाहिए। और इस डेट पे बॉर्न हुआ होगा तो चलेगा, या फिर इससे पहले बॉर्न हुआ होना चाहिए। समझ में आ गई बात। और जिनको मिलेगा एज रिलैक्सेशन, एज रिलैक्सेशन यानी अपर एज लिमिट में छूट छाट किसको मिलता है तो S C S T candidates को 5 साल का मिलता है, यानी वो लोग 30 प्लस 5 टोटल 35 इयर्स तक आवेदन कर सकते हैं। ओबीसी नॉन क्रिमिनल वाले 3 साल का मिलता है, यानी वो लोग 33 इयर्स तक अप्लाई कर सकते हैं। और जो दिव्यांगजन हैं उनको लिए 10 इयर्स का, यानी वो 40 इयर्स तक आवेदन कर सकते हैं।
एक्स सर्विसमैन जो भी इस क्राइटेरिया में फॉल करता है उनके लिए 5 साल का है, प्लस जो डिफेंस सर्विस वाले हैं उनके लिए 3 साल का है, विडो डिवोर्सी वुमन के लिए 9 साल का है, और जो एग्जिस्टिंग कंफर्म्ड एम्प्लॉई है public sector general insurance companies के, जैसे कि GIC agriculture company of, uh, uh, insurance, uh, मतलब जीआईसी भी और एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी भी, और बाकी general public sector insurance company कौन सी हो गई, New India Assurance Company Limited, Oriental Insurance Company Limited, और, और कौन सी हो गई, United India Insurance Company Limited और NICL खुद, ठीक है। तो ये वाले उनके लिए 8 साल का रिलैक्सेशन। समझ में आ गई बात? कोई भी डाउट रह जाता है आपको कमेंट्स करके पूछ लेना है, डाउट में नहीं रहना है, ठीक है। ये बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, आप पढ़ सकते हो सभी के क्राइटेरिया ईडब्ल्यूएस के लिए। अब हम सीधा आ जाते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर पे। सिलेक्शन प्रोसीजर में दो फेज हैं, टोटल 3 फेज हैं। Phase number 1 preliminary examination, phase number 2 main examination, और फेज नंबर 3 कौन सा होगा, interview. Part A applicable for all applicants other than Hindi officer, यानी हिंदी ऑफिस के लिए, ऑफिसर के लिए पार्ट ए नहीं है, ठीक है। देखेंगे पार्ट ए क्या है। अभी के लिए यहाँ पे प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन का exam pattern यहाँ पे दिखा गया है, जो कॉमन बैंकिंग एग्जामिनेशन की तरह ही है। इंग्लिश लैंग्वेज 30 क्वेश्चन 20 मिनट्स दिए जाएंगे सेक्शन के लिए, रीजनिंग लैंग्वेज 35 क्वेश्चन 20 मिनट्स दिए जाएंगे और मैथ्स के लिए 35 क्वेश्चन 20 मिनट्स दिए जाएंगे। टोटल 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स 20 मिनट्स का समय आपको मिलेगा। एग्जाम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वाला ही रहेगा, ऑनलाइन ही रहेगा, कंप्यूटर पे ही रहेगा, और कंप्यूटर तो घर से नहीं देना है आपको, जो एग्जाम वेन्यू दिया जाए वहां जाके दे के आना रहता है, ठीक है। दूसरा है main examination applicable for all discipline except Hindi officer, ठीक है। ऑब्जेक्टिव टेस्ट रहेगा सबसे पहला, तो ऑब्जेक्टिव टेस्ट के लिए 4 जर्नलिस्ट लिखा है, मतलब जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन, अ, लिखा है वो सभी के लिए, specialist as well as journalist. But यहाँ पे मेन एग्जामिनेशन चेंजेस हो जाता है। 4 जर्नलिस्ट के लिए आपको 1 टू 5 सब्जेक्ट देखने को मिलते हैं। रीजनिंग 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स 40 मिनट्स का समय, इंग्लिश 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स 40 मिनट्स का समय, जनरल अवेयरनेस 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स 30 मिनट्स का समय, कंप्यूटर नॉलेज 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स 30 मिनट्स का समय, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स 40 मिनट्स का समय। कुल मिलाकर 250 क्वेश्चन 250 मार्क, और सेक्शन वाइज इस टाइमिंग है तो आपको सेक्शन वाइज टाइम में ही उस सेक्शन पर्टिकुलर को अटेम्प्ट करना रहेगा। 4 स्पेशलिस्ट के लिए बात करें तो एक सेक्शन और जुड़ जाता है छठा, जहां पे आप देखेंगे तो वहां पे 50-50 क्वेश्चन थे, यहाँ पे 40-40 क्वेश्चन, यानी रीजनिंग के लिए 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स 35 मिनट्स का समय, इंग्लिश के लिए 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स 30 मिनट्स का समय, जनरल अवेयरनेस के लिए 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स 20 मिनट्स का समय, कंप्यूटर नॉलेज के लिए 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स 25 मिनट्स का समय, मैथ्स के लिए 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स 35 मिनट्स का समय, और जो स्पेशलिस्ट स्ट्रीम से आप बिलोंग करते हो उस स्पेशलिस्ट स्ट्रीम का आपका नॉलेज, यानी 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स 35 मिनट्स का समय। सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव ही रहने वाले हैं, ठीक है।
अब यहाँ पे टू करके लिखा है, यानी यहाँ पे एक दूसरा टेस्ट भी रहेगा, डिस्क्रिप्टिव टेस्ट, ये सबके लिए रहेगा। थर्टी मिनट्स का थर्टी मार्क्स दिए जाएंगे, इंग्लिश लैंग्वेज में रहेगा। ऐसे आपको दस मार्क का मिलेगा, प्रेसी दस मार्क मिलेंगे और कॉम्प्रिहेंशन दस मार्क मिलेंगे। यानी आपको ऐसे लिखना रहेगा, प्रेसी लिखना रहेगा और कॉम्प्रिहेंशन सॉल्व करना रहेगा। तो ये डिस्क्रिप्टिव टेस्ट ऑनलाइन मोड में ही रहेगा, कीबोर्ड एक्टिवेट हो जाएगा, आपको कीबोर्ड से टाइप करना रहेगा। डिस्क्रिप्टिव टेस्ट यहाँ पे क्वालिफाइंग इन नेचर है, यानी डिस्क्रिप्टिव टेस्ट के मार्क्स आपके फाइनल इवेल्युएशन में ज्वाइन नहीं किए जाएंगे। यानी आपका फाइनल जो मेरिट बनेगा वो केवल और केवल आपका ऑब्जेक्टिव पोर्शन पे ही बनेगा, क्योंकि प्रीलिम्स के मार्क्स भी फाइनल काउंट में नहीं आएंगे। यानी इंटरव्यू के लिए जो बुलाया जाएगा वो आपको केवल और केवल आपके मेंस के मार्क्स के मुताबिक बुलाया जाएगा। यहाँ पे सेक्शनल कट ऑफ रहेगा क्योंकि obtain a minimum total score to be decided by company in descriptive test and main examination, qualify in descriptive test for shortlisting the interview. Penalty आपकी रहेगी, यानी आपका नेगेटिव मार्किंग आपको मतलब वन फोर्थ जो नेगेटिव मार्किंग है वो रहेगा। ये रहा वन फोर्थ पेनल्टी लिखी गई है, वन फोर्थ, ठीक है। तो वन फोर्थ यानी एक क्वेश्चन एक मार्क का है तो वन फोर्थ यानी पॉइंट ट्वेंटी फाइव आपका मार्क्स डिडक्ट हो जाएगा अगर आपका आंसर गलत आता है तो। और जो पार्ट भी हिंदी ऑफिसर के लिए है, यानी हिंदी ऑफिसर के लिए यही एग्जाम है, वो प्रीलिम्स मेंस का कोई झमेला नहीं है। रीजनिंग के लिए forty question forty marks, thirty five question, general awareness के लिए forty question forty marks twenty five minutes, English के लिए forty question forty marks thirty five minutes, translation का टेस्ट लिया जाएगा forty question forty marks twenty five minutes, Hindi language English grammar vocabulary जो भी, हिंदी एंड इंग्लिश ग्रामर जो भी आप जो ऑप्ट करोगे दोनों ही आएंगे, forty question forty marks thirty minutes. और हिंदी लैंग्वेज के ऐसे प्रेसी और कॉम्प्रिहेंशन रहेंगे, लेटर राइटिंग रहेंगे, चार सवाल पचास मार्क और साठ मिनट का समय, टोटल दो सौ पचास मार्क्स का आपका ये एग्जाम लिया जाएगा केवल हिंदी ऑफिस के लिए। पेनल्टी भी रहेगी इसमें, ऑब्जेक्टिव डिस्क्रिप्टिव है तो ऑब्जेक्टिव में ही पेनल्टी रहेगी वन फोर्थ, डिस्क्रिप्टिव में अक्सर पेनल्टी नहीं होती। सो, मोटा मोटा सब क्लियर हो गया। ये रहा part C interview. Interview generalist and specialist candidate दोनों के लिए है, फेज टू मेन एग्जामिनेशन और हिंदी राजभाषा candidate who have been shortlist for the written examination subsequently conducted by the interview. ठीक है, ठीक है, तो थर्ड फेज इंटरव्यू रहेगा, बस वही लिखा है और तो कुछ नहीं है। बाकी अब नीचे देखेंगे तो फाइनल सिलेक्शन में यहाँ पे लिखा गया है कि मेन एग्जामिनेशन के मार्क्स और इंटरव्यू का रेशियो एटी ट्वेंटी रिस्पेक्टिवली लिया जाएगा। यानी प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन आपकी क्वालिफाइंग इन नेचर है, प्लस आपकी डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन भी क्वालिफाइंग इन नेचर है, तो आपके मेन एग्जामिनेशन का स्कोर और इंटरव्यू का स्कोर एटी दशमलव ट्वेंटी यानी एटी इज टू ट्वेंटी में काउंट किया जाएगा फाइनल सिलेक्शन के लिए। ठीक है, एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात करें तो एस सी एस टी और दिव्यांगजन के लिए ढाई सौ रुपये फ़ी है और बाकी सारे कैंडिडेट्स को माना जा रहा है कि वो लोग बहुत ही धनवान हैं, तो उनके लिए हज़ार रुपया है। ठीक है, अब जो है तो है, 85,000 के लिए इतना तो करना पड़ेगा। सो, सिलेबस की बात करें तो सिलेबस सेम रहेगा बैंकिंग एग्जामिनेशन की तरह, और एग्जामिनेशन सेंटर के लिए बात करें फेज वन के लिए तो आपको स्टेट वाइज यहाँ डिस्प्ले पे दिख रहे होंगे। ऑफिशियल ये जो पीडीएफ है वो मैं आपको वेबसाइट्स के थ्रू माध्यम से दिखा देता हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से ये पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। फेज टू के लिए एग्जाम सेंटर कुछ कम हो जाते हैं, स्टेट वाइज एक दो एक दो ही रह जाते हैं। ठीक है, बाकी तो अप्लाई करने का प्रोसीजर पूरा लिखा गया है, अगर आप ध्यान से पढ़ोगे तो पढ़ सकते हो। आपको जो रिटर्न डिक्लेरेशन डालना है वो ये रहा, जो भी लिखा गया है उस प्रकार से आपको रिटर्न डिक्लेरेशन अपलोड करना है। बाकी सारी प्रोसीजर अगर आप बैंकिंग एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करते हो तो आपको आइडिया रहेगा ही रहेगा, जिसमें ये इसमें कोई बदलाव नहीं है, वो एज it is उनकी तरह ही है। तो सारे फॉर्मेट दिए गए हैं, तो आप पूरी notification देख सकते हो। जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी थी वो मैंने आपको साझा कर दी है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट छूट जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप गूगल पे लिखोगे NICL career, ध्यान रहे NICL लिखना, NIACL लिखोगे तो क्या हो जाएगा पता है, न्यू इंडिया इंश्योरेंस आ जाएगी, और ये है National Insurance Company Limited. NICL career लिखोगे तो आपको सबसे पहला ही लिंक मिल जाएगा। ये लिंक का डिस्क्रिप्शन में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, recruitment National Insurance Company Limited. जैसे ही उस पर क्लिक करोगे तो आपको ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, जहां पे आपको ये वाली पीडीएफ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अप्लाई करने की लिंक यहाँ पे अभी तक आई नहीं है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि अभी तक आवेदन शुरू नहीं हुआ है। 2 जनवरी 2024 से आवेदन शुरू होगा, फिर तब मैं आपको अप्लाई लिंक कमेंट में ही दे दूंगा। अदरवाइज मेरे Telegram चैनल, Instagram पेज पे भी आपको मिल जाएगा। उसके लिए आपको मेरा Telegram चैनल, Instagram पेज और YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना रहेगा। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आपको कंपनीज के लोकेशन कौन-कौन से है कि अपने स्टेट में है कि नहीं, तो आप यहाँ से ये वाली लिंक से डाउनलोड मतलब चेक कर सकते हो कि अपने स्टेट में कौन-कौन से है। जैसे कि मैं गुजरात में चेक कर रहा हूँ तो गुजरात में ही आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे हर डिस्ट्रिक्ट वाइज। उसी प्रकार से अगर आप गुजरात के अलावा मान लो कि उत्तर प्रदेश से चेक करना चाहते हो तो उत्तर प्रदेश पे सर्च करो तो उत्तर प्रदेश में भी आपको सेंटर्स देखने को मिल जाएंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको सारे notification के रिगार्डिंग सारी जानकारी मिल गई होगी। तो फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे पूछ सकते हो। बाकी ये उत्तर प्रदेश के सेंटर्स हैं, जहां पे किसी पे भी क्लिक करोगे, सर्च करोगे तो आपको उसके सेंटर्स भी मिल जाएंगे।
ओके, बस्ती में भी, और ये रही बस्ती में जो ब्रांच ऑफिस है, ठीक है। मेरा इंटरनेट स्लो है या फिर वेबसाइट स्लो है, जो भी है, आप ऐसे सर्च करोगे तो आपको अपने नियर बाय ऑफिस का एड्रेस भी दिख जाएगा। तो काफ़ी लोगों को ऐसा होता है ना कि हमारे एरिया में इसकी ब्रांच है कि नहीं, तो आपको यहाँ से मिल जाएगा। मुझे उम्मीद है आपको क्लियर इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं।